हेलो माय फ्रेंड, इस वीडियो में आपके साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो यूनिवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा engineering mathematics का टॉपिक है, bisection method कि bisection method की हेल्प से कि roots को कैसे फाइंड आउट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो उसके डिस्कशन से पहले मैं आपको बताऊंगा अपना introduction. My name is Gurveet Singh, BTech in mechanical engineering, GATE 2021 qualified, intern in semi foundation. Okay, let's start our discussion. तो इस bisection method में इसका मेन पर्पज़ क्या है bisection method का? इसका मेन पर्पज़ है, कोई भी आपको equation दी गई होगी, ये जैसे देखो आपको फंक्शन दिया गया है, इसका आपको रूट फाइंड आउट करना है। रूट क्या होता है? रूट होता है कि x की वो वैल्यू फाइंड आउट करनी है जहाँ पर जो एफ ऑफ एक्स है ना, एफ ऑफ एक्स वो क्या हो जाए, जीरो हो जाए। अगर आपको स्ट्रेट लाइन या क्वाड्रेटिक दी होती है तो आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं, बट अगर क्यूबिक equation दे दी तो भी प्रॉब्लम होती है, बट कर सकते हैं इसको भी, फैक्टर पहले कर लो उसके बाद डिवाइड करके वो हो जाता है। लेकिन अगर मान लो एक्स की पावर फोर दे दी तो क्या करोगे, और एग्जैक्ट आपको वो चाहिए सॉल्यूशन इसका, तो इसके लिए हमारे पास एक न्यूमेरिकल मेथड्स का टॉपिक है bisection method. तो इसमें क्या करते हैं बेसिकली, पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि रूट का मीनिंग क्या है ग्राफिकली से। तो देखिए रूट का मीनिंग क्या है। सपोज हमारे पास कोई फंक्शन है लाइक this, okay, तो यहाँ पर क्या है, एक्स वन है और ये क्या है, एक्स टू है। इन दोनों जगह पे क्या है, वाई की वैल्यू क्या है, जो फंक्शन है ना एफ ऑफ एक्स, इसकी क्या है, जीरो है इन दोनों जगह पे, यहाँ पे और यहाँ पे, पॉइंट वन पर और पॉइंट टू पर क्या है, जीरो है एफ ऑफ एक्स, ओके। तो ये क्या है, हमारे रूट है। अब अगर आप एक चीज़ एनालाइज करेंगे, जो रूट है ना एफ ऑफ, मान लो ये एफ एक्स वन है आपका रूट, तो आप यहाँ पे देखिए ये, ये चीज़ है ना जो यहाँ पे वाई की वैल्यू आएगी इस पॉइंट पे, सपोज इसको मैं बोलता हूँ थ्री पॉइंट और इसको मैं बोलता हूँ यहाँ पे फोर पॉइंट। ये जो डॉटेड लाइन मैंने शो की यहाँ पे और ये यहाँ पे, तो इन दोनों के बीच में है ये वाला रूट, ओके। और यहाँ पे वाई की वैल्यू क्या है, जो फंक्शन है, मतलब वाई की वैल्यू क्या है, जीरो है।
अगर इसके थोड़ा राइट हैंड साइड में मूव करते हैं एक्स वन से तो आप देखेंगे जो फंक्शन है वो क्या है, पॉजिटिव है। और थोड़ा लेफ्ट हैंड साइड में अगर मूव करते हैं तो क्या है, फंक्शन निगेटिव है। तो इसका मीनिंग क्या हुआ, इससे हम क्या कंक्लूड करेंगे कि जो मतलब जो भी रूट होगा फंक्शन का, जो भी रूट होगा उसके अगर लेफ्ट हैंड साइड में अगर थोड़ा मूव करेंगे एक्स एक्सिस पर तो वहाँ पे वाई की वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी। और थोड़ा राइट हैंड साइड में मूव करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव है। और लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, निगेटिव है। लेफ्ट हैंड साइड में भी पॉजिटिव हो सकती है और राइट हैंड साइड में भी पॉजिटिव हो सकती है। ओके, इसका मीनिंग ये नहीं है कि लेफ्ट में ही हमेशा नेगेटिव आएगी, पॉजिटिव भी हो सकती है। लेकिन क्या है, एक चीज़ याद रखना कि जो रूट है वो हमेशा पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में ही होगा। यहाँ पे क्या है, जो लेफ्ट हैंड साइड है यहाँ पे नेगेटिव है, और यहाँ पे देखिए क्या हुआ है, अगर टू की बात करें, एक्स टू की बात करें, यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव है और यहाँ पे नेगेटिव है। तो हमेशा क्या होगा, अगर लेफ्ट हैंड साइड में या राइट हैंड साइड में मूव करोगे तो पॉजिटिव या नेगेटिव ही मिलेंगे। मेन फंडा है कि अगर रूट होगा तो उसके लेफ्ट हैंड साइड में जाओ या राइट हैंड साइड में जाओ तो वो वाई की पॉजिटिव या नेगेटिव वैल्यू ही देगा। ओके, तो इसी पे आधारित है ये आपका bisection method. देखो तो इसमें क्या दिया गया है कि फाइंड रूट ऑफ equation, आपको equation दी गई है, क्यूबिक equation है, उसका क्या करना है, रूट फाइंड आउट करना है। तो रूट फाइंड आउट करने के लिए देखो सबसे पहले तो हमें क्या, क्या पता है कि अगर एक्स वन मान लो इसका रूट है, ठीक है, अगर एक्स वन रूट है तो उससे अगर हम राइट हैंड साइड में मूव करेंगे या लेफ्ट हैंड साइड में मूव करेंगे तो एक साइड तो पॉजिटिव होगा वाई की वैल्यू और एक साइड में नेगेटिव होगी। अब हम क्या करेंगे, इसमें क्या प्रोसीजर फॉलो करेंगे कि एक्स की वैल्यू रखेंगे, रखेंगे डिफरेंट डिफरेंट। जैसे मान लो एक्स की मैंने जीरो रखी, जीरो पुट की, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, माइनस नाइन आएगी एफ ऑफ एक्स की। यहाँ पे अगर जीरो पुट करेंगे तो क्या आएगी, माइनस नाइन आएगी। अगर वन पुट करेंगे तो क्या आएगी, वन पुट करने पे देखिए ये क्या हो जाएगा, वन का cube minus four minus nine, मतलब कितना हो गया, minus four minus nine minus thirteen और प्लस वन माइनस ट्वेल्व हो गया। तो दोनों क्या आ गई, माइनस आ गई। अब टू पुट करेंगे, हमें ये फाइंड आउट करना है कि कहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव साइन चेंज होगा ना, उन्हीं के बीच में ही हमेशा रूट होगा। तो मैंने इसमें अब ऐसे ही करते गया, पहले जीरो फिर वन फिर टू पुट किया, टू पे क्या आई, वहीं नेगेटिव आई वैल्यू, टू पे क्या आई, नेगेटिव आ गई वैल्यू इसकी।
और थ्री मैंने पुट किया तो इस पर पॉजिटिव आ रही है वैल्यू, आप करके देख लेना एक बार एफ ऑफ टू निकालना, एफ एक बार एफ ऑफ थ्री निकालना, तो नेगेटिव आएगी और पॉजिटिव आएगी। तो डेफिनेटली ये चीज़ क्लियर है कि इसके बीच में एक रूट है, ठीक है। अब एग्जैक्ट नहीं पता है, दो और तीन के बीच में तो इनफाइनाइट नंबर्स है ना कि कहाँ पे रूट है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अप्रोक्सीमेशन मेथड, मतलब इटरेशन मेथड। पहले एक स्टेप फिर दूसरा स्टेप, मतलब क्या रूट, जो रूट होगा ना उनके बीच में उसके हम नियर पहुँचते जाएंगे, पास में पहुँचते जाएंगे। तो फर्स्ट क्या करते हैं, जो मैंने पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यू जहाँ पे फाइंड आउट की हैं तो उनका क्या लेंगे, पहले तो एवरेज लेंगे। टू और थ्री पे थी, टू पे नेगेटिव, थ्री पे पॉजिटिव, तो हम क्या करेंगे, इनका पहले तो एवरेज लेंगे, मीन्स बाइसेक्ट करेंगे। तो मैंने इनको बाइसेक्ट किया तो क्या आया, टू पॉइंट फाइव आ गया। अब हम क्या करेंगे, जो टू पॉइंट फाइव आया ना, अब two point five f of x में रखेंगे, ठीक है। टू पॉइंट फाइव क्या करेंगे, एफ ऑफ एक्स में रखेंगे। अब फिर चेक करेंगे कि ये नेगेटिव आ रहा है या पॉजिटिव आ रहा है। यहाँ पे ये नेगेटिव आया, अब ये नेगेटिव आया तो इसका मीनिंग क्या है, जो रूट है वो टू पॉइंट फाइव और जो पॉजिटिव वाला नेगेटिव और पॉजिटिव के ही बीच में रहेगा। अगर ये वाला हमारा बाइसेक्ट करने के बाद नेगेटिव आ गया तो पहले वाले नेगेटिव को क्या करेंगे, रिप्लेस कर देंगे। पहले वाला नेगेटिव कहाँ पे आया था, टू पे आया था, तो इसका मतलब क्या है कि टू को रिप्लेस कर दो किससे, टू पॉइंट फाइव से। अब टू पॉइंट फाइव से रिप्लेस करेंगे, ठीक है, तो टू पॉइंट फाइव और थ्री के बीच में रूट होगा। ये हमारा एक इटरेशन हो गया। इसके बाद अगर सेकेंड इटरेशन की बात करते हैं तो हम क्या करेंगे, अब देखो यहाँ पे मैंने मेंशन भी किया है ये चीज़ कि the root lies between x one and three. X one क्या है, जो आया अभी बाइसेक्ट करने के बाद, अगर वो पॉजिटिव आया तो पॉजिटिव वाले को रिप्लेस कर दो जो पहले था, अगर नेगेटिव आ रहा है तो जहाँ पे नेगेटिव था उसको रिप्लेस कर दो। ओके, सिंपल सी बात है। तो अब हम एक्स टू को मैंने पुट करके देखा ये, अब मैं फिर दोबारा से करूँगा। इटरेशन मेथड में क्या है, रिपीटेडली क्या करना है आपको, फॉलो करना है स्टेप्स। अब एक्स टू मैंने पुट किया जो आया था टू पॉइंट फाइव, अब टू पॉइंट फाइव पे मैंने देखा कि जो आ रहा है वो हमारा पॉजिटिव आ रहा है, तो अब पॉजिटिव वाले को रिप्लेस कर दो। फिर क्या करो, पॉजिटिव वाले को रिप्लेस कर दो। और पॉजिटिव वाला क्या था, देखो ये है टू पॉइंट सेवन फाइव है, sorry two point seven five आया। अब टू पॉइंट सेवन वाला ये है ना, ये किस, इस पर टू पॉइंट सेवन फाइव पे मैंने कैलकुलेट किया तो ये आया पॉजिटिव। अब पॉजिटिव वाला कौन सा था, पहले वाला जो पॉजिटिव वाला था, यहाँ पे पॉजिटिव आया थ्री। अब थ्री को रिप्लेस करो इससे टू पॉइंट सेवन फाइव से, तो जो अगला रूट होगा ना, जो अगला रूट नहीं वही वाला रूट अप्रोक्सीमेशन होने के बाद ये स्टेप्स आ रही हैं, तो वो होगा आपका टू पॉइंट सेवन फाइव और टू पॉइंट फाइव के बीच में।
समझ रहे हो कि नहीं? देखो तब this is the this the root lies between x one and x two, thus the first approximation to the root is. अब अब क्या करेंगे, जो भी पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यू आती जाएँगी जहाँ पर भी, उनका क्या लेते जाएँगे, उनका एवरेज लेते जाएँगे, उन्हें ऐड करके टू से डिवाइड करते जाएँगे, फिर देखेंगे उसको पुट करके। देखो अभी मैंने क्या बताया था, जो आपका है ना जो रूट है वो किसके 2.5 और 2.75 के बीच में है, ठीक है। तो इनका क्या हम करेंगे, इनको ऐड करके टू से डिवाइड करेंगे। अब जो भी वैल्यू आएगी, जो भी वैल्यू आएगी उसको क्या करेंगे, एफ ऑफ एक्स में पुट करके रखेंगे। अब एफ ऑफ एक्स में पुट करने के बाद अगर वो नेगेटिव आती है तो इनमें से जहाँ पे भी नेगेटिव आ रही थी उसको रिप्लेस कर देंगे। ओके, इनमें से अगर 2.5 पे नेगेटिव आ रही थी तो इसको रिप्लेस कर दिया। इसको रिप्लेस किससे करेंगे, जो इनका एवरेज है। अब 2.625, 2.625 से 2.5 को रिप्लेस कर दें तो किसके बीच में हो गया रूट अपना, 2.625 और 2.75 के बीच में रूट हो गया अपना। देखो ये यहाँ पे एवरेज लिया उसका 2.5 और टू पॉइंट नहीं, two point six two five और 2.75 का। अब ऐसे ही हम रिपीटिंग कर, रिपीट करेंगे, इसी को ही आगे इसी प्रोसेस को रिपीट करते जाएँगे। तो हम पहले तो क्या मैंने फाइंड आउट किया, देखो पहले कंक्लूड कर देता हूँ एक बार। देखो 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 हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले तो फाइंड आउट करना है कि जो फंक्शन है कहाँ पे पॉजिटिव है और कहाँ पे नेगेटिव है। अगर पॉजिटिव और नेगेटिव वाले पॉइंट्स पता कर लिए तो उन्हीं के बीच में हमारा कहीं ना कहीं रूट है। अब उस रूट तक पहुँचने के लिए हम क्या करेंगे, हम लेंगे उन दोनों का एवरेज जहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव था। अब एवरेज लेने के बाद हम देखेंगे कि जो एवरेज लेने के बाद जो भी एक्स की वैल्यू आई है उसको एफ ऑफ एक्स में पुट करेंगे। एफ ऑफ एक्स में पुट करने के बाद देखेंगे अगर वो पॉजिटिव आ रहा है तो जो पहले वाला पॉजिटिव था उसको क्या कर देंगे, उससे रिप्लेस कर देंगे। ओके, और ऐसे ही क्या है कि अगर फिर दो पॉइंट हो जाएँगे मेरे पास, फिर उन दोनों का एवरेज लेंगे और उसको फंक्शन में पुट करके देखेंगे, अगर नेगेटिव आ गया तो नेगेटिव वाले को रिप्लेस कर देंगे और फिर मेरे पास दो पॉइंट हो जाएँगे, फिर उनका एवरेज लेंगे। इसी तरह से तरीके से क्या करते जाएँगे, प्रोसीजर फॉलो करते जाएँगे। ओके, और हम X one, X two, X three, X five ऐसे ही सबकी वैल्यू फाइंड आउट करते जाएँगे। फिर एक चीज़ मैं एनालाइज करूँगा कि इसमें क्या था, two point seven one eight five seven, two point seven zero three one three. इसके बाद देखेंगे कि देखो यहाँ पे 2.7 तक तो ये क्या कांस्टेंट है 2.7, उसके बाद वाले जो डिजिट्स हैं ना वो वेरी कर रहे हैं, वो अगर कांस्टेंट होना स्टार्ट हो जाए, जैसे देखिए यहाँ पे 2.70 हो गया, 2.70 हो गया, 2.70 हो गया, अब 2.706। अब कोई बोल रहा है कि अगर मान लो आफ्टर थ्री डेसिमल, मतलब डेसिमल के बाद मुझे थ्री डिजिट तक एक्यूरेसी चाहिए तो क्या करेंगे, तो उसके बाद हम देखेंगे कि टू पॉइंट सेवन जीरो सिक्स है, अब two point seven zero six यहाँ पे भी आ गया, तो यही क्या है हमारा आंसर हो गया, मतलब रूट हो गया उसका। ये इटरेशन मेथड है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे बीटेक की बात कर लें चाहे बीएससी की बात कर लें, हर जगह पे है ये, और सेमेस्टर एग्जाम से पूछा ही जाता है, तो इसलिए इसको प्रिपेयर कर लें। कुछ नहीं है, बहुत आसान है। आपको मैंने इसमें एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझाने की कोशिश की है, और देखना आप वीडियो देखना, अगर ना समझ आए दोबारा से देखना, ट्राई करना, आ जाएगा समझ। कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपको पर्सनली कांटेक्ट करके बता दूंगा। Okay, thanks for watching the video.